दोस्तों, पोटैशियम एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी मिनरल है जो आपके शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण काम करता है। जैसे यह मांसपेशियों को सिकुड़ने और फैलने में मदद करता है। जब आपकी मांसपेशियां सिकुड़ती हैं और फैलती हैं तभी आपका शरीर हिल पाता है। पोटैशियम शरीर में नसों की देखभाल करता है, यानी पोटैशियम यह सुनिश्चित करता है कि शरीर की सभी नसें, शरीर का पूरा नर्वस सिस्टम अपना काम सही ढंग से करता रहे। पोटैशियम शरीर में तरल पदार्थों का बैलेंस बनाकर रखता है। पोटैशियम यह सुनिश्चित करता है कि शरीर में तरल पदार्थ कम या ज्यादा ना हो जाएं। पोटैशियम की कमी से शरीर के बहुत सारे अंदरूनी अंग अपना काम सही ढंग से नहीं कर पाते। पोटैशियम की कमी से शरीर पोषक तत्वों का भी सही से इस्तेमाल नहीं कर पाता। दुनिया भर में एक बहुत बड़ी आबादी ऐसी है जिसमें पोटैशियम की कमी है और इसमें से ज्यादातर लोग ऐसे हैं जो फल और सब्जियां कम खाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि पोटैशियम ज्यादातर फल और सब्जियों से ही मिलता है। भोजन के अलावा शरीर में पोटैशियम की कमी के कुछ और कारण भी हो सकते हैं, जैसे उल्टी लगना, दस्त लगना, शरीर से बहुत ज्यादा मात्रा में खून का निकल जाना या बहुत ज्यादा पसीना आना। अगर आपके शरीर में पोटैशियम की कमी हो गई है तो आपको कुछ इस तरह के लक्षण नजर आ सकते हैं, जैसे बहुत ज्यादा थकान और कमजोरी महसूस होना। थकान और कमजोरी पोटैशियम की कमी का पहला लक्षण होता है। इस थकान और कमजोरी के दो कारण होते हैं। पहला कारण यह है कि पोटैशियम की कमी से मांसपेशियां सही ढंग से सिकुड़ और फैल नहीं पाती। जब मांसपेशियों में संकुचन की कमी होगी तो आपको कोई भी काम करने में दिक्कत होगी। इसी वजह से आपको थकान और कमजोरी महसूस होती है। दूसरा कारण यह है कि शरीर में कम पोटैशियम होने की वजह से शरीर इंसुलिन का उत्पादन कम मात्रा में कर पाता है। इंसुलिन का उत्पादन कम होने से खून में मौजूद शुगर मांसपेशियों में नहीं जा पाती। जब शुगर मांसपेशियों में नहीं जा पाती तो मांसपेशियों को ऊर्जा नहीं मिल पाती। इस वजह से कमजोरी और थकान महसूस होती है। पोटैशियम की कमी का दूसरा लक्षण है मांसपेशियों में ऐंठन और जकड़न होना। मांसपेशियों में अचानक से क्रैम्प्स पड़ना, अचानक से अनकंट्रोल्ड कॉन्ट्रैक्शंस होना, मांसपेशियों में खिंचाव पैदा होना, मांसपेशियों का एक जगह पर जकड़ जाना, यह सभी पोटैशियम की कमी के लक्षण हैं। पोटैशियम शरीर में सिग्नल्स को इधर-उधर भेजने का काम करता है। पोटैशियम की मौजूदगी की वजह से ही दिमाग मांसपेशियों को सिग्नल्स भेज पाता है। दिमाग मांसपेशियों को यह सिग्नल भेजता है कि उन्हें कब हिलना है और कब रुकना है। जब शरीर में पोटैशियम की कमी हो जाती है तो दिमाग के यह सिग्नल्स मांसपेशियों तक सही तरीके से नहीं पहुंच पाते, जिसकी वजह से मांसपेशियों में जकड़न और खिंचाव जैसे लक्षण पैदा होते हैं। पोटैशियम की कमी का तीसरा लक्षण है पाचन से संबंधित समस्याएं होना। खराब पाचन के बहुत से कारण हो सकते हैं और इन्हीं में से एक कारण है पोटैशियम की कमी होना। हमारे पाचन तंत्र के अंदर भी मांसपेशियां होती हैं जो भोजन को आगे धकेलती हैं। दिमाग इन मांसपेशियों को भी कंट्रोल करता है, लेकिन जब पोटैशियम की कमी हो जाती है तो दिमाग इन मांसपेशियों को कंट्रोल करने के लिए सही तरीके से सिग्नल नहीं भेज पाता। इसका नतीजा ये होता है कि भोजन धीमी गति से आगे बढ़ता है। इसके कारण कब्ज की समस्या पैदा होती है और भोजन काफी लंबे समय तक शरीर के अंदर रहता है, जिसकी वजह से सूजन, पेट में अफारा और पेट गैस जैसी समस्याएं भी पैदा होती हैं। पोटैशियम की कमी का चौथा लक्षण है हार्ट पाल्पिटेशन, यानी आपको घबराहट होती है और अपनी दिल की धड़कन महसूस होती है। आपको ऐसे महसूस होता है कि आपका दिल आपकी छाती के अंदर सही तरीके से नहीं धड़क रहा है। कई बार ऐसा भी महसूस होता है कि दिल बीच-बीच में धड़कना छोड़ रहा है।
इसका भी कारण यही है कि पोटैशियम की कमी की वजह से दिमाग दिल की मांसपेशियों को सही तरीके से कंट्रोल नहीं कर पाता, जिसकी वजह से दिल की धड़कन अनियमित हो जाती है और आपको घबराहट महसूस होती है। पोटैशियम की कमी का पांचवां लक्षण है मांसपेशियों में दर्द होना और मांसपेशियों का कठोर हो जाना। पोटैशियम खून के प्रवाह को भी नियंत्रित करता है। पोटैशियम की कमी से खून की नसें सिकुड़कर संकरी हो सकती हैं, अंदर से छोटी हो सकती हैं। जब नसें अंदर से छोटी हो जाती हैं तो मांसपेशियों में खून का प्रवाह कम हो जाता है। मांसपेशियों में खून का प्रवाह कम होने से मांसपेशियों को कम ऑक्सीजन मिलती है। जब मांसपेशियों को कम ऑक्सीजन मिलती है तो मांसपेशियों में दर्द होता है और मांसपेशियों में स्टिफनेस आ जाती है, यानी मांसपेशियां सख्त हो जाती हैं। पोटैशियम की कमी का छठा लक्षण होता है हाथों पैरों में, बाहों और टांगों में सुइयां चुभना और इनका सुन्न होना। पोटैशियम की कमी से शरीर की नसें कमजोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से शरीर में जाने वाले सिग्नल्स भी कमजोर हो जाते हैं। इन्हीं कमजोर नसों और कमजोर सिग्नल्स की वजह से सुइयां चुभने जैसा एहसास होता है और कई बार हाथ पैर सुन्न भी होते हैं। पोटैशियम की कमी का सातवां लक्षण है सांस लेने में तकलीफ होना। अगर शरीर में पोटैशियम की बहुत ज्यादा कमी हो जाए तो आपको सांस लेने में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि पोटैशियम की कमी की वजह से आपका दिमाग आपके फेफड़ों को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। दिमाग फेफड़ों को फैलने और संकुचित होने के लिए सिग्नल भेजता है। पोटैशियम की ज़्यादा कमी हो जाने की वजह से यह सिग्नल्स बाधित होते हैं, जिसकी वजह से फेफड़े सही ढंग से फैल और सिकुड़ नहीं पाते। इसके कारण आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और आपकी सांस फूलने लगती है। पोटैशियम की कमी से दिल के धड़कने की गति में बदलाव आ जाने की वजह से भी दिल शरीर में खून को पूरी मात्रा में पंप नहीं कर पाता, जिसकी वजह से शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। इस वजह से भी आपकी सांस फूलने लगती है। शरीर में पोटैशियम की गंभीर कमी जानलेवा भी साबित हो सकती है। पोटैशियम की कमी का आठवां लक्षण है मूड में बदलाव आना और दिमागी थकान होना। दिमाग को सही तरीके से काम करने के लिए जिन सिग्नल्स की जरूरत होती है, पोटैशियम की कमी उन सिग्नल्स में भी बाधा उत्पन्न करती है, जिसकी वजह से मूड में बदलाव आना और दिमाग की कार्यक्षमता कम होने जैसे लक्षण नजर आते हैं। सभी को एक दिन में सैंतालीस सौ मिलीग्राम पोटैशियम खाना चाहिए, लेकिन हम में से ज्यादातर लोग इसका आधा ही खा पाते हैं। अच्छी डाइट के जरिए आप पोटैशियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। खाने की जिन चीज़ों में पोटैशियम ज़्यादा होता है वे हैं केला, संतरा, खुबानी, खजूर, किशमिश, पालक, ब्रोकली, आलू, शकरकंद, मशरूम, मटर, खीरा, तरबूज, हरी पत्तेदार सब्जियां, सभी तरह की दालें, राजमा, ड्राई फ्रूट जैसे बादाम, अखरोट, पिस्ता, मूंगफली वगैरह, ब्राउन राइस और छिलके वाला गेहूं। मुझे आशा है कि अब आपको पोटैशियम के बारे में काफ़ी जानकारी मिल गई होगी और आप अपने पोटैशियम लेवल का ध्यान रखेंगे। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।